हलो गाईस कैसे हो आप सब लोग टेक्निकल सुहल में आपका स्वागत है जैसे कि आप देख सकते हो यह जार हमारे पास आया है लेकिन यह इसकी कप्लिंग जो यह लगी वी है यह दोनों तरफ घूम रही है मतलब यह फिरी हो चुकी है तो जिधर इधर भी घूम रही है यह आपको दिखाते हैं इसको चेंज करना है अपको और इसमें क्या क्या सामान लगेगा उसका क्या प्राइज है वह भी आपको बताते है वीडियो अची लगए तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना चुलिए इसको हम खोलते हैं और यह फृपी ओगई है तो में असानी से खुलती ली कि पिर भी मैं कोशिछ करता हूं कुलने के से कि प्य हम यह हसन से कोशिछ करते हैं अब यह कुल जाती है तो अब मौरी निकल गई है और इसमें यह नट लगा हुआ है यह उजाता है यह फिरी हो जाता है तो यह इसकी प्लास्टिक छोड़ देती है इसलिए यह फिरी हो जाता है तो इसको हम खोल लेंगे किसी प्लास से इस नट को उसके बाद दूसरी इसमें कप्लिंग लगाते हैं या इसमें देखते हैं और कोई प्राब्लम तो नहीं है और हम ये नट खोल लेते हैं इसका बागी तो और इसमें बुसूस अभी नहीं कटा हुआ है बागी तो सब सही लग रहा है काफी टैम से रखा वाता है तो इसमें हम हलकी सी रहमर मार देंगे ये फिरी हो जाएगा ये फिरी हो गया है अब और इसमें हम और बिलेड लगा देंगे अब ये सही वर कर रहा है इसमें हम अलका ऐसा ओयल डाल देंगे यहां पर जिसलिए ये और और देख सकते हो आप ये अब बिलकुल फिरी हो गया है जार हमारा और इसकी साथ काफी निगली है तो हम इसमें क्या काम करते हैं इसमें एक स्परिंग लगा देंगे ये सारे मिक्सर के स्पेर पाड़ है ये आपके थोड़े आपके पास थोड़े थोड़े से सारे होने चाहिए एक एक पैगिट आप ये मंगा के रख सकते हो फिर काम करने में काफी आसानी होती है हम इसमें एक स्परिंग लगा देते हैं और यह हमारी नहीं कप्लिंग है, हम इस कप्लिंग को इसमें लगा देंगे और यह कप्लिंग हम टाइट कर देंगे इसमें और यह कप्लिंग चाबी आती है इस से आप इसको आराम से चाओ तो आप प्लाज से भी टाइट कर सकते हो लेकिन कप्लिंग चाबी हो तो बहुत ही आसानी होता है काम करने में और यह हमारा जार बनके तयार हो गया और इसमें हम स्पिनिंग इसलिए लगा देते हैं कि यह थोड़ा बफर कर रहा है जो देख सकते हो आप अंदर बाहर हो रहा है तो यह जहां पर बैठना होगा वहां पर सेट हो जाएगा और आपको यह भी बताते हैं हम इससे कस्टमर से हम कितने पैसे चार्ज लेंगे इससे सिर्फ हम कस्टमर से 20 रुपे चार्ज लेंगे